हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ओनलाइन जेके क्लासिस में रेलवे रिक्वार्मेंट वोड के थुरू देखिए नोटिपिकेशन जारी किया गया है कि असिस्टेंट लोको पाइलट एंड टेकनिसियन के लिए जो लोग फॉर्म भरे थे उस टाइम पे टेन कि डिप्लोमा या इंजिनेरिंग के डिगरी को आप एड नहीं कर पाए थे तो उसके लिए ऑपोर्चुनिटी दिया जा रहा है कि फिर आप फिर से एड कर सकते हैं ठीक है दोस्तों यह शुरुवात करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप से अगर अभी तक हमार चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो लाल बडन दबाकर सब्सक्राइब कर लें और चैनल से जूड़ जाएं ताकि जो भी नई अपडेट्स आए सबसे पहले आपको मिले ठीक है जले शुरुवात करते हैं इसमें लिखे लिखा गया है रेलिवे रिक्वारिमें और प्रिवेंस चुं चणके हैं और एक्जाम् ट्रेड का चुनाओ कर लिया है वह चेंज करा सकते हैं और अपडेट कर सकते हैं ठीक दोस्तों इसमें लिखा गया है कि सीविटी एक्जाम होने के बाद आप अगर पहले जो form बरे थे उसमें 1012 का marks नहीं जाले हैं physics math नहीं add किये हैं iti से हैं तो वो नहीं डाले हैं diploma से वो नहीं डाले हैं और btk किये हैं वो भी अगर आप नहीं डाले हैं तो आप फिर से update कर सकते हैं यह opportunity मिला है railway requirement board से देखिए आगे देखिए फिर क्या लिखा गया है इसमें पढ़के मैं आपको बता देता हूं ठीक है many participant of first stage cbt has represented that even though they had 10 plus 2 with physics and maths or additional technical qualification such as iti in more than one trade they had not filled these details at the time of application ठीक है but now in view of the opportunity to option 10 plus 2 physics and maths also as a trade for qualifying cbt they want to add such additional qualification in their application यह बोला जा रहा है इसमें कि application feel करते समय अगर आप 10 plus 2 mathematics और physics नहीं डाले हैं iti हैं जो नहीं डाले हैं बिटेक किये हैं नहीं डाले हैं डिप्लोमा जो वाले जो हैं वो नहीं डाल पाएं उनके लिए offer हैं उनके लिए opportunity है railway requirement board के द्वारा यह notification दिया गया है कि आप फिर से update कर सकते हैं फिर से rrb का selection कर सकते हैं फिर से post preference change कर सकते हैं और exam trade भी change कर सकते हैं ठीक है दोस्तों यह हमारे लिए बहुत बड़ी की डिगरी हो वो फिर से लगा सकते हैं ठीक है यह देख लीजिए हर जगा यह लिखा हुआ है यह लिखा गया है कि the link with above changes will be live again from 11 hour of 110 2018 एक 10 2018 से यह जो link होगा start होगा और इसका last date होगा submission करने का 16 2018 को ठीक है दोस्तों यह notification जारी किया गया है आप यह site खोल के देख सकते हैं कुलकत्ता के site पर इसे upload किया गया है और भी कुलकत्ता खोल लीजिए उस पर देखिए इसे upload किया गया है यह fake site नहीं है दोस्तों यह original site है आप खोल के देख सकते हैं यह कोई fake नहीं है अगर video पसंद आया तो हमारे चैनल को subscribe करें like करें दोस्तों में share करना ना भूलें और सबसे पहले video पाने के लिए लाल वटन दबाएं और बेल आइकन को दबाना ना भूलें